जय हिंद, मैं हूँ कना दानवीर और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल DANVIR SINGH। पाकिस्तान के अंदर तमाशा हुए कुछ दिन हो गए, बहुत सारी जगहों पर फौजी इंस्टॉलेशंस को टारगेट किया गया, मार्टियर्स के मेमोरियल्स को टारगेट किया गया, एयरफोर्स के स्टेशन को टारगेट किया गया, लेकिन लाहौर के कोर कमांडर के घर को जिस तरीके से टारगेट किया गया और जलाया गया, वो कहीं ना कहीं मेरे जैसे व्यक्ति को परेशान कर रहा है कि ये कैसे मुमकिन है। अब एक कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल और एक बहुत अहम अपॉइंटमेंट होता है, चाहे इंडिया का कोर कमांडर हो चाहे पाकिस्तान का कोर कमांडर हो, इनके पास गार्ड बड़ी तादाद में होती है। तकरीबन एक कंपनी गार्ड के तौर पर होती है। आ, मान के चलिए कि करीब तकरीबन 100 के करीब आदमी उनकी गार्ड में लगा हो सकता है, डिपेंडिंग ऑन द लोकेशन। और जो सुनने में आया है कि पाकिस्तान के कोर कमांडर के पास 75 लोगों की नफरी थी गार्ड की, यानी कि इतने लोगों को तैनात किया गया था उसके घर की सुरक्षा करने के लिए। और इतना पुख्ता सुरक्षा होने के बावजूद भी उस घर को टारगेट किया गया और उस घर को आग लगा दी गई। एक टाइम था जब हम समझ रहे थे कि कोर कमांडर वहां मौजूद नहीं था, लेकिन बाद में वीडियो निकल के आ गए जिसके अंदर कोर कमांडर अपनी वाइफ के साथ मौजूद थे, जब उनके ड्राइंग रूम में, उनकी लॉबी में प्रदर्शनकारी घुस खड़े हुए और लाठी डंडों के साथ में वो उन्होंने घर में प्रवेश किया। शुक्र है कि उन्होंने कोर कमांडर को मारा नहीं। अगर वो कोर कमांडर को मार देते तो मेरे ख्याल से पूरा सिनेरियो कुछ और हो जाता। और ये कोर कमांडर फिर अपनी जान बचाकर किसी नेबरिंग घर में गए, वहां पर उन्होंने उनके चीफ ऑफ स्टाफ भी आए और शायद कर्नल जीएस भी आए, लेकिन वो बात की कार्रवाई थी, तब तक उनका घर पूरी तरह लुट चुका था। और सुनने में ये भी आ रहा है कि फौजी जो थे वो अपने हथियार वहीं छोड़कर, गार्ड रूम में ही छोड़कर और वहां से भाग गए। अब कई सारे र्यूमर्स चले। एक र्यूमर ये था कि फौजियों ने अपने आप ये करवाया है जिससे कि इमरान खान एंड पार्टी को बैड लाइट में प्रोजेक्ट किया जाए और आ, अपनी कार्रवाई, यानी कि कह लें कि मार्शल लॉ की कार्रवाई या कोई उस तरीके की कार्रवाई अगर फौज करती है तो वो जस्टिफाइड हो जाए और वो जस्टिफिकेशन उसका दे, दे सके। इमरान खान ने भी यही कोशिश करी है इस पूरे वाकया को स्पिन देने की कि पाकिस्तानी फौजी सिविल ड्रेस में थे और हमारे लोग तो रोक रहे थे कि ऐसा ना करें। उन्होंने कुछ एक आधा वीडियो भी जारी किया है जिसमें कुछ महिलाएँ प्रदर्शनकारियों को रोकने का प्रयास कर रही हैं। अब जैसा मैंने कहा कि ये मेरे जैसे व्यक्ति को परेशान करता है, अब क्यों परेशान करता है? वैसे तो हम लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि पाकिस्तान के कोर कमांडर का घर जल जाए, तबाह हो जाए, चाहे कोर कमांडर ख़त्म हो जाए, चाहे फौजी सारे वहाँ ख़त्म हो जाए, हमें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमारे लिए तो अच्छी बात है क्योंकि ये लोग प्रीमोनियल दुश्मन है हमारे। प्रीमोनियल दुश्मन का मतलब कि इसका इतिहास दुश्मनी का कहीं कुछ और है, इसको भी थोड़ा समझ लेते हैं। इसका मतलब ये है कि जो फाउंडर्स थे पाकिस्तान के, उनको ये लगता था कि अंग्रेज़ गलत लोगों को सत्ता सौंप रहे हैं। उनका ये मानना था कि अगर डेमोक्रेसी होगी तो मेजॉरिटी वोट वाले इस देश पर राज करेंगे। मेजॉरिटी हिंदू थी और उनको ये था कि अगर हिंदू हिंदुस्तान के ऊपर राज करेगा एज अ डेमोक्रेसी होने के बाद, तो हिस्टोरिकल रॉन्ग्स जो मुसलमानों ने हिंदुओं पर करे हैं तो उसका बदला वो लेंगे। तो एक किस्म की इनसिक्योरिटी थी। दूसरी चीज, एक सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स था। उनका ये मानना था कि अंग्रेज जब हिंदुस्तान में आए तो मुसलमानों का राज था ज़्यादातर और मुसलमानों से उन्होंने सत्ता हासिल करी। अब अंग्रेज देश छोड़ के जा रहे हैं तो ये सत्ता वापस मुसलमानों के हाथ में सौंप दी जाए। साथ ही साथ उनका ये मानना था कि इंडिया और हिंदुस्तान कोई एक कंट्री नहीं है, जितनी रियासतें हैं सारी रियासतों को आज़ाद कर दिया जाए। दरअसल जितने भी लोग इंडिया से पाकिस्तान गए, बहुत जो रूलिंग क्लास थी अलग अलग, जैसे रियासत रामपुर है और लखनऊ के कई सारे नवाब थे या जो उनकी फैमिली थी, और इस तरीके से कई सारी मुसलमानी रियासतें जो थी वो उनके जो जो उत्तराधिकारी थे वो पाकिस्तान को चले गए। बड़े बड़े जागीरदार जमींदार पाकिस्तान का रुख कर लिया उन लोगों ने। और ये वो लोग थे जिनके अंदर ये सुपीरियॉरिटी थी कि भाई ये हम ही को सत्ता मिलनी चाहिए, और इनसिक्योरिटी भी थी क्योंकि हमने इतना जुल्म ढाया है तो अब हिंदू अक्सरियत में है और वो डेमोक्रेटिक कंट्री बनने जा रहा है, तो ये हमारे साथ में उल्टा सीधा करेंगे। अब दूसरी चीज़ जो इनके दिमाग में ये है कि हिंदुस्तान एक इस्लामिक मुल्क था।
आज़ादी के बाद इस्लाम का परचम लाल किले से उतर गया और तिरंगा लहराने लगा। ये कहीं ना कहीं इनको खुशगवार नहीं इनको इनके ऊपर बीत रहा। और इनको लगता है कि ये इस्लाम का झंडा उठाए हुए हैं और इनका ये फ़र्ज़ बनता है कि इस्लाम का झंडा दोबारा से हिंदुस्तान पे काबिज़ किया जाए। इसीलिए उनका हीरो औरंगज़ेब है, उनका हीरो बाबर है, उनका हीरो अकबर नहीं है, क्योंकि अकबर आ, कुछ डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ दिखाता था, सेक्युलर वैल्यूज़ दिखाता था, तो ये इन लोगों को पसंद नहीं है। और एक और आपको मैं याद दिलाऊं, नाइन्टीज़ के दशक में और late eighties if I am not wrong, Doordarshan के ऊपर एक सीरियल बना था टीपू सुल्तान। टीपू सुल्तान को इंडिया का जो सीरियल बना था उसके अंदर सेकुलर दिखाया गया था, उसके अंदर बहुत बड़ा फ्रीडम फाइटर दिखाया गया था। वहीं पाकिस्तान ने भी जब ये देखा कि यार ये नैरेटिव तो कुछ और प्रेजेंट हो रहा है, तो उन्होंने भी टीपू सुल्तान बनाया, जिसके अंदर टीपू सुल्तान को इस्लामी, कट्टर इस्लामिक रूलर के तौर पर पेश किया गया। उसमें दिखाया गया कि हिंदू कैसे उसको धोखा देते थे वगैरह वगैरह वगैरह, और बहुत ही नास्टी किस्म का सीरियल बनाया। तो बेसिकली अपने नैरेटिव को संभाल के रखने के लिए उन्होंने वो चीज़ बनाई। तो ये माइंडसेट के साथ में पाकिस्तान है। पाकिस्तान जैसा मैंने कहा कि उनको लगता है कि पूरी मुस्लिम उम्मा का आ, लीडर है वो, और इसीलिए उनका जो न्यूक्लियर बॉम्ब है वो इस्लामिक बॉम्ब कहते हैं। और उनका एक ही एम है कि इंडिया को वापस कब्जा करके और उसके ऊपर इस्लामिक झंडा काबिज करना, जैसे मैंने बताया। तो जब हम ये कहते हैं कि कश्मीर का मसला और ये वो, ये सब मैं कह रहा हूं छोटे मोटे मसले हैं। असली मसला जो मैंने बताया वो है। अगर आप कश्मीर इनको दे भी देंगे तब भी भारत और पाकिस्तान के बीच में दुश्मनी रहेगी। हम लोग करें दुश्मनी ना करें, लेकिन वो लोग करते रहेंगे, क्योंकि उनके हिसाब से उनका जो इस्लामिक मुल्क था वो हिंदुओं ने अंग्रेज़ों की मदद से छीन लिया और यहाँ पर डेमोक्रेसी काबिज कर दी। तो ये माइंडसेट के साथ में पाकिस्तान है।
और इस आइडिया ऑफ पाकिस्तान, यही है आइडिया ऑफ पाकिस्तान, इस आइडिया ऑफ पाकिस्तान की रक्षा, सुरक्षा और घेराबंदी करके, मजबूती से किलाबंदी करके जो इंस्टीट्यूशन बैठा है वो है पाकिस्तानी फौज। तो बहुत अहम इंस्टीट्यूशन है आइडिया ऑफ पाकिस्तान के लिहाज से, उसको गार्ड कर रहा है मुस्लिम उम्मा और वो सारा कॉन्सेप्ट जो मैंने बताया उसको प्रोपोगेट करता है, उसी के आइडियल्स पे उसका पूरा आइडिया टिका हुआ है। अब ऐसे में ऐसे में कोर कमांडर, एक लेफ्टिनेंट जनरल, बहुत इंपॉर्टेंट कोर कमांडर है, उसके घर पे हमला होता है, उसके फ्रिज से कोरमा भी चोरी हो जाता है, उसके मोर भी चोरी हो जाते हैं, स्ट्रॉबेरी भी निकाल कर लोग खा जाते हैं और कोर कमांडर की वर्दी पहन के लोग टिकटॉक वीडियो भी बना जाते हैं। इतनी इतना मजाक उड़ा है उस अपॉइंटमेंट और उस अपॉइंटमेंट के हाउस का। और ये घर हिस्टोरिकल है, मेरे ख्याल से बंगलो नंबर 58 लाहौर का, लाहौर के कैंटोनमेंट का 58 है, 53 जो कभी जिन्ना हाउस हुआ करता था। और एक पहले कोई हिंदू शख्स थे, कोई मिस्टर भसीन, ये उनके उनका घर था, उससे एक्वायर जिन्ना ने किया। जिन्ना के ख़त्म होने के बाद में फिर ये फौज के पास चला गया और ये तब से कोर कमांडर हाउस के तौर पर है। अब ये वाला घर जला दिया जाता है। कोर कमांडर एक नपुंसक की तरह वहाँ पर वीडियो में देखा जाता है और उसके जो फौजी हैं वो बुज़दिलों की तरह मोर्चा छोड़कर, अपनी ड्यूटियाँ छोड़कर भाग खड़े होते हैं। इसका मतलब क्या है? ये क्यों हमको परेशान करने वाली बात है? इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान फौज के अंदर बहुत ज़बरदस्त डिवाइड है। ये मैं पहले भी कह चुका हूँ, कई जगहों पर कह चुका हूँ, ये डिवाइड है। तो हमें खुश होना चाहिए, लेकिन हमें साथ साथ हमें परेशानी भी होती है। क्यों? क्योंकि ये जो डिवाइड है, ये जो डिवाइडेड फौज है, ये इमरान खान के साथ खड़ी है। और इमरान खान का अगर आप कैरेक्टर समझें तो वो कोई डेमोक्रेटिक नहीं है, बहुत ही फासिस्ट किस्म का व्यक्ति है। और जब ये प्रधानमंत्री बना था, इसने जितना जुल्म ऑपोजिशन के ऊपर किया, आप सोच सकते हैं कि अगर ये दोबारा से पाकिस्तान का प्रधानमंत्री बनता है, जिसमें पाकिस्तान की फौज कमज़ोर हो जाती है, जो जिस मायने में मैं आपको बता रहा था और जो फौज इमरान खान को सपोर्ट करती है, वो ताकतवर हो जाती है तो आप समझ सकते हैं कि उसका क्या परिणाम होगा। इमरान खान की पार्टी का समर्थन तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने भी किया है। तो इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि ये कहाँ से आते हैं और क्या सोच रखते हैं और जो फौज इमरान खान के साथ खड़ी है वो दरअसल कौन है? हाईली इस्लामाइज्ड हैं। इमरान खान जब फौज, जब मुल्क का प्रधानमंत्री बनेगा और वो धड़ा जो इमरान खान के साथ खड़ा हुआ नजर आ रहा है, जब वो पावरफुल होगा तो आपको फौजी, पाकिस्तान के फौजी तालिबान के फौजियों की तरह नजर आएँगे। लंबी लंबी दाढ़ियाँ, मूंछ कटी हुई, ऊँचे पजामे और उस तरीके की इनकी ड्रेसें हो सकती हैं और बहुत ही मतलब एक डेंजरस सिचुएशन हो जाएगी और इनके पास होगा न्यूक्लियर बम। ये वो लोग होंगे जो अपने आप को तबाह करने से बिल्कुल नहीं हिचकिचाएँगे, क्योंकि इनका मानना है कि ये अगर तबाह होते हैं, काफिरों को मारते हैं, तो ये जन्नत में जाएँगे और इन सबको बहत्तर बहत्तर हूरें सोने को मिलेंगी और ये इनके दिमाग में बस एक ही चीज़ रहती है। तो ये वाला जब टेम्पलेट हम लगाते हैं तो हमको डर लगने लगता है और डर उन पाकिस्तानियों के लिए भी लगता है जो लिबरल हैं, जो मॉडर्न हैं, जो अपने मुल्क को आज़ाद देखना चाहते हैं। जिस तरीके का सपना इमरान खान ने उनको दिखाया है, उस सपने को साकार होता देखना चाहते हैं। लेकिन जो भेड़िए की खाल में, जो इंसान की खाल में जो भेड़िया छुपा हुआ है, वो शायद कम लोगों को नज़र आ रहा है। खैर, जहाँ तक इंडिया का सवाल है, चाहे जैसा भी हो, हम उसको झेल लेंगे, हम उसको डील कर लेंगे। अब यहाँ पर भी दो ओपिनियन आते हैं। एक ओपिनियन ये कहता है कि failed Pakistan is dangerous for India. तो यानी कि इमरान खान और इमरान खान की, इमरान खान वाली फौज अगर स्ट्रेंथ में आती है, जो कि फेल्ड स्टेट ही होगा जिस तरीके की इकोनॉमी है, तो वो भारत के लिए डेंजरस होगा। दूसरा एक धड़ा है जो ये सोचता है कि failed and broken Pakistan is in India's favour. अब दोनों में फर्क क्या है ये भी समझ लिया जाए। जो लोग ये कहते हैं कि फेल्ड पाकिस्तान भारत के लिए खतरा है। दरअसल ये अमन की आशा वाले लोग हैं। अगर उनके बैकग्राउंड में जाएँगे तो वो एक विशेष पार्टी को समर्थन करते हैं और अमन की आशा वाला उनका बैकग्राउंड है। और वो पिछले कई सालों से हमको ये लॉलीपॉप दे रहे हैं या हमको ये आ, हमारी आँखों के ऊपर इस तरीके की पट्टी बाँध देते हैं कि भाई अगर पाकिस्तान को कुछ हुआ तो हमारे लिए बहुत खतरा होगा। तो इसलिए पाकिस्तान की अपीजमेंट करते रहो, वो हमारे ऊपर आतंकी हमला करते रहे तो हम उसका जवाब ना दें, क्योंकि हम नहीं चाहते कि पाकिस्तान कमज़ोर हो और वो फेल्ड स्टेट हो जाए। क्योंकि अगर हम हमले करेंगे, जवाब देंगे तो पाकिस्तान कमज़ोर होगा, वो फेल्ड स्टेट हो जाएगा, तो वो हमारे हित में नहीं है, इसलिए चुप बैठे रहो। तो ये तो एक साइड था। दूसरा साइड है कि पाकिस्तान मौजूदा हालात में भारत के लिए खतरा था, खतरा है और खतरा रहेगा। अगर इस बीमारी से निजात पाना है तो पाकिस्तान के टुकड़े टुकड़े हो जाने चाहिए, पाकिस्तान पूरी तरह तबाह हो जाना चाहिए, अफगानिस्तान ही क्यों ना बन जाए, वो हमारे फेवर में है और हमारे ऊपर जो भी कोई मुश्किल आएगी हम उसको डील कर लेंगे, क्योंकि हमारी फौज, हमारे इंस्टीट्यूशन, हमारी इकोनॉमी, ये सब काफ़ी मजबूत है इसको डील करने के लिए। <clears throat> तो ये दो किस्म के आइडियाज़ हैं पाकिस्तान को लेकर जब एनालिस्ट लोग एनालाइज करते हैं। मेरा भी विचार इसी से मिलता जुलता है कि जो पाकिस्तान का जो आइडिया है वो इस सब कॉन्टिनेंट के लिए बहुत घातक है, डेंजरस है और ये आइडिया कोलैप्स होना चाहिए। तो आइडिया कोलैप्स होने के लिए इकोनॉमी कोलैप्स तो हो ही गई है, मिलिट्री का कोलैप्स होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मिलिट्री ही इस आइडिया के, इस जहरीले आइडिया की कस्टोडियन है। और इसलिए मैं चाहता हूँ कि इमरान खान और इमरान खान के समर्थन वाले फौजी सिस्टम पर हावी हों और ये आइडिया ऑफ पाकिस्तान लेकर जो खड़े हुए हैं ये तबाह हों। इसमें ये होगा कि इकोनॉमी का इतनी बुरा हाल है कि इमरान खान और उसका धड़ा अगर आ भी जाएगा तो वो उस तरीके से भारत पे नुकसान नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसकी बुनियादें कमजोर हो चुकी होंगी। और जब इमरान खान की पार्टी हावी होगी, इमरान खान का फौजी धड़ा जो है पावरफुल होगा, तो दूसरा धड़ा चुप नहीं बैठेगा। हमने देखा कैसे मौलाना फजलुर रहमान अपने मौलवियों की फौज लेके आके और सुप्रीम कोर्ट के गेट पे चढ़ गए और सुप्रीम कोर्ट पे के सामने उन्होंने धरना दिया, उन्होंने लेक्चरबाजी करी। तो एक वो भी धड़ा है और वो धड़ा इमरान खान के ऑपोजिट में खड़ा हुआ है। तो इसी तरह फौज भी डिवाइडेड है और जब ये सिचुएशन होगी तो इनके अंदर सिविल वॉर होगा और जब सिविल वॉर होगा तो ये जो इसकी जो बुनियादें हैं, जो ख़तरनाक बुनियाद है, वो हिलेगी और वो हिलना बहुत ज़रूरी है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि कभी बांग्लादेश भी पाकिस्तान था और बांग्लादेश जब पाकिस्तान था तब उसका भी नज़रिया कश्मीर के ऊपर था, उसका भी नज़रिया हिंदुस्तान के ऊपर वही था जो पाकिस्तान का था। लेकिन अब वो चेंज हो गया है, वो प्रोग्रेसिव हो गए हैं, वो अपनी डेवलपमेंट में लगे हुए हैं और इंडिया के फ्रेंडली कंट्रीज़ में शुमार है। तो ये तो यही इधर भी होगा, पाकिस्तान के चार पांच टुकड़े जितने भी होने होंगे होंगे। और गारंटी के साथ कह रहा हूं कि सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा ये भारत के अच्छे दोस्त होंगे। पंजाबी फिर भी दोस्त नहीं होगा। और गिलगिट बल्तिस्तान और मुजफ्फराबाद का जो ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, ये भी लॉलेस होगा। मेरे को नहीं लगता कि हम ये बेवकूफ़ी करेंगे कि हम उसको अपने उसमें मिला लें, क्योंकि उनको अपने साथ मिलाने का मतलब है कि आप अपनी समस्याएं और बढ़ा रहे हैं। जिहादी माइंडसेट वाले लोग हैं, मदरसा छाप हैं, आतंकवादियों की ट्रेनिंग काफ़ी लोगों ने ली हुई है, हथियार घर घर मिल जाएंगे आपको। और ऐसे लोग हम नहीं चाहते कि हमारी पॉपुलेशन में आए, मिलें, क्योंकि उससे बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी। हम जैसे हैं हम खुश हैं और ये उधर ही रहे तो अच्छा है। तो कहने का मतलब है कि पंजाबियों में और इनके बीच में भी खेल चलेगा, क्योंकि इनकी भी आपस में नहीं बनती है। और पंजाबी और पठान लड़ेंगे, पंजाबी और सिंधी लड़ेंगे। ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाएगा अगर इस इस मुल्क का बैल्कनाइजेशन होता है। तो coming back to the topic कि कोर कमांडर के घर पे हमले का मतलब इस लिहाज से गंभीर है कि फौज में तकसीम है, फौज बटी हुई है, बड़े बड़े अधिकारी भी इमरान खान के साथ हैं और इसीलिए आसिम मुनीर मार्शल लॉ की कार्रवाई नहीं कर पा रहे हैं, यही कारण है। तो ये है हालात और ये मेरे को लगता है कि ऐसे सिचुएशन बनेगी। हाँ, हमारे लिए समस्या एक और बनेगी कि यहाँ से बहुत सारे रेफ्यूजीज आएंगे, खास तौर से पंजाब से। सिंध वाले रेफ्यूजी नहीं आएंगे क्योंकि सिंध में खाना जंगी नहीं होगी, बलूचिस्तान में नहीं होगी, खैबर पख्तूनख्वा में होगी और पंजाब में होगी। यहाँ पर यहाँ से रेफ्यूजी बन सकते हैं और भारत की बॉर्डर्स के ऊपर प्रेशर डाल सकते हैं। वो एक समस्या होगी जिसको हमें डील करना पड़ेगा और उसके लिए मेंटल एक्सरसाइज करते रहना चाहिए। I am sure जो इंडियन इस्टेब्लिशमेंट है, फौज है और होम मिनिस्ट्री है, डिफेंस मिनिस्ट्री है, इसके ऊपर गंभीरता से पहले से ही विचार हो गया होगा और plan A, plan B, plan C किसी ना किसी रूप में बन के तैयार हो गए होंगे। क्योंकि अब पाकिस्तान वापस जैसे थे वाली पोजीशन में आ जाए कि चार साल पांच साल पहले जैसा पाकिस्तान था वैसा हो जाए, ऐसा नहीं होगा। क्योंकि अगर आप इसको ध्यान से देखें तो ये गिरता ही चले जा रहा है। इसमें कोई भी साइन अभी तक नहीं नजर आया जिसमें ये उभरा हो, उठा हो। ये गिरता ही चले जा रहा है और इसी तरह ये स्लाइड करता जाएगा। आज नहीं तो कल। जो ये मैं आपको पसमंजर दे रहा हूं, जो मैं आपको ये एक पर्सपेक्टिव दे रहा हूं, ये इस तरीके से होना लाजमी है, ऐसा ज़रूर होगा। हमको अपनी तैयारी रखनी है और हमको ये देखना है कि वहाँ पर किस तरीके से चीज़ें बन रही हैं। इसीलिए मैं कहता हूं कि कोर कमांडर के घर के ऊपर ये हमला बहुत अहम है, बहुत ही इंडिकेटिव है और इससे आपको पाकिस्तान का फ्यूचर इसी कोर कमांडर के लाहौर के घर से नजर आता है। इसी के साथ मेरा ये वीडियो यहाँ पर समाप्त होता है। आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। फिर मुलाकात करते हैं, जैसे जैसे पाकिस्तान में और डेवलपमेंट होगा उसके ऊपर बात करेंगे। आज तो खैर बहरहाल कुछ हुआ नहीं है, लेकिन वहाँ पे ज़्यादा देर शांति रहने वाली नहीं है। जैसे ही कुछ होगा तो फिर मिलते हैं। जय हिंद।